अभी हम लोग एनसीईआरटी का एक्सरसाइज नंबर 1.2 क्लास 11th मैथ का क्वेश्चन नंबर 1 करने वाले हैं। ठीक है, इसमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है इसको देखते हैं जरा सा, देखा जाए आपके स्क्रीन पर भी होगा। क्वेश्चन बोल रहा है क्या कि which of the following are examples of null set. कौन सा जो है टोटल uh, चार दिया हुआ है, चारों में से कौन सा जो है वो नल सेट का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो इसको समझते हैं जरा सा। सबसे पहले एक नंबर की बात करें तो वो बोल रहा है क्या, set of odd natural numbers divided by two. Natural number तो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे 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 करके, लेकिन सेट ऑफ क्या, ऑड नेचुरल नंबर जो कि डिविजिबल बाय क्या टू, जो कि दो से जिसमें कि भाग लग सके ऐसा। तो ऑड नंबर का तो मतलब क्या हो गया, ये सब हो गया ना ऑड नंबर। इसी तरीके से ऑड नंबर तो, और वो भी क्या होना चाहिए, दो से डिविजिबल होना चाहिए, यानी कि दो से कट जाना चाहिए। तो भैया जब वो ऑड नंबर है यानी कि एक विषम संख्या है तो वो दो से कैसे कटेगा, नहीं कट सकता ना। तो यानी कि ऐसा कुछ भी, कोई भी नंबर पॉसिबल नहीं जो कि ऑड हो और दो से कट जाए। ठीक है, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ये जो है एक नल सेट का जानकारी दे रहा है हमको। ठीक है, फाइव, तो यानी कि पहला वाला नल सेट है। दूसरा वाला बात करते हैं, set of even prime numbers. Set of even prime numbers यानी कि एक तो आ, क्या होना चाहिए, प्राइम नंबर होना चाहिए और इवन होना चाहिए। प्राइम नंबर का मतलब वो संख्या जो कि खुद से कटे और एक से कटे, उसको प्राइम नंबर कहते हैं। और साथ ही साथ इवन होना चाहिए। तो दो, दो तो है, दो जो है एक ऐसा प्राइम नंबर है यानी कि ये एक से भी कटेगा और खुद से भी कटेगा, और हाँ एक इवन नंबर भी है। ठीक है, बाद बाकी अगर चार देखोगे तब तो वो एक से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, दो से भी कटेगा, छः देखोगे तो एक से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, तो वो सब नहीं, सिर्फ एक तो ये है। तो यानी कि ये मेरा नल सेट नहीं है, यानी कि ये नल सेट नहीं है। हमको तो इस क्वेश्चन में यही बोल रहा है ना कि which of the following are examples of null set, तो ये एक नल सेट का एग्जाम्पल नहीं है। ठीक है, क्योंकि खाली नहीं रहा ना बेचारा। तीसरा नंबर पे बात करते हैं, x is such that x is a क्या, नेचुरल नंबर। x एक नेचुरल नंबर है जहां पर x का जो मान है वो पांच से छोटा और सात से ये बड़ा होना चाहिए। अरे भाई जब पांच से छोटा तो सात से बड़ा कैसे होगा? जो चीज पांच से छोटा है वो चीज सात से बड़ा भी हो जाएगा, ये तो पॉसिबल है नहीं, यानी कि ये तो खाली रह जाएगा बेचारा। तो ये एक तरह से नल सेट को दिखला रहा है। ठीक है, चौथा बात करते हैं। ठीक है, चौथा कौन सा है, y is such that y is a point common at any two parallel lines, यानी कि दो पैरेलल लाइंस है और इन दोनों के बीच कोई एक ऐसा पॉइंट है जो कि दोनों में कॉमन है। ठीक है, ऐसा तो कभी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जब दो पैरेलल लाइन है तो वो आपस में एक दूसरे को कभी काट ही नहीं सकता, तो कॉमन पॉइंट मिलेगा कैसे? हाँ, अगर ऐसा रहता तब यहाँ पर इन दोनों लाइंस के बीच एक कॉमन पॉइंट है, लेकिन इनके बीच एक कॉमन पॉइंट पॉसिबल नहीं है, तो ये भी बेचारा खाली ही रह जाएगा। तो ये भी मेरा एक नल सेट है, ये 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 एक तीन और चार। सॉल्यूशन पसंद आया तो उसको लाइक करना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करना और जाते जाते प्लेलिस्ट जरूर देख लेना। बाय बाय।